यह जो स्क्रीन पर आपको टेस्टी सा और क्रीमी सा रेसिपी दिख रहा है दोस्तों, यह कुछ और नहीं है, यह है करेले का रायता। तो नमस्कार दोस्तों, कुक विद Passion में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लेकर आए हैं करेले का रायता, जो बनता है बहुत टेस्टी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हमने ले लिए हैं दो करेले और अब इन्हें धुलकर हमने काटना है। काटने के लिए इसके पीसेस हम थोड़े से छोटे-छोटे काटेंगे। तो देखा आपने, मैंने करेले को पहले चार भागों में काटा और फिर इसे पतले-पतले स्लाइस में काट लेंगे। तो यहाँ पे यह पूरा कट चुका है। तो अब हम इसमें मिला देंगे नमक। नमक मिलाने के बाद हम इन्हें अच्छे से कर लेंगे मिक्स और मिक्स करके इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे। और उसी के बाद हम इसे अच्छे से दो से तीन पानी से धो लेंगे। इससे क्या होगा कि करेले का जो कड़वापन है वह काफ़ी कम हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने करेले को धुलकर तैयार कर लिया है। तो अब एक पैन लेंगे और उसमें एक चम्मच तेल को गर्म करेंगे। जब तेल अच्छा सा गर्म हो गया है तो हमने यहाँ पे मिलाया है लगभग एक चम्मच सरसों और जैसे ही सरसों बढ़िया सा चटक गया है तो हम इसमें मिला देंगे करेला। और अब इसे दोनों साइड से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक, क्रिस्प होने तक हम भून लेते हैं। तो यह देखिए, यह बिल्कुल बढ़िया सा क्रिस्प हो गया है। तो अब इसमें हमने एक प्याज को रफली चॉप किया है और उसे डाल देंगे। और यहाँ पर प्याज को बस इतना ही भूनना है कि इसका कच्चापन निकल जाए। अगर दोस्तों आप प्याज को कच्चा खाना चाहते हैं तो आप इसे कच्चा इस्तेमाल रायते में कर सकते हैं, तब आपको प्याज यहाँ पे फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हमने यह ले लिया है दही और अब इसे हम एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब इसमें डाला है नमक, साथ ही जाएगा काला नमक और भुने जीरे का पाउडर, हरा मिर्च और यह पुदीना, जिसे हम बिल्कुल फाइन चॉप करके इसमें डाल देते हैं। और अब इन सबको हम अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और यह बिल्कुल मिक्स होकर तैयार है। तो अब इसमें हम डाल देंगे करेला और प्याज, जो कि हमने भून कर तैयार कर लिया था। और अब इसे भी अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब बिल्कुल लास्ट में यहाँ पे पनीर के कुछ टुकड़े हमने ले लिए हैं, जिन्हें छोटे-छोटे पीसेस में काटे थे, उसे भी अच्छे से मिला लेंगे। तो यह आपका करेले का रायता बनकर हो गया है तैयार। तो दोस्तों आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, यह बहुत ही टेस्टी बनता है और साथ ही यह कितना हेल्दी होता है यह बताने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे तो दोस्तों आपको यूट्यूब पर ऐसे बहुत से चैनल मिलेंगे जहां पे चटपटे और मसालेदार रेसिपीज़ तैयार किए जाते हैं, लेकिन कुछ ही चैनल होते हैं जो रखते हैं आपके हेल्थ का खास ख्याल।
तो हेल्दी रेसिपी के साथ साथ अगर आप कुछ अलग ट्राई करना चाहते हैं ना तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियोज़ अच्छे लगे तो इन्हें लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक रखिए आप लोग अपना ख्याल। नमस्कार।